शेर और चूहा एक बार की बात है, जब एक शेर जंगल में सो रहा था. उस समय एक चूहा उसके शरीर में उच्छल कूट करने लगा अपने मनोरंजन के लिए. इससे शेर की नींद ख्राब हो गई और वो उठ गया साथ में गुसा भी हो गया. वही फिर वो जैसे ही चूहे को खाने को हुआ तब चूहे ने उससे विंती करी की उसे वो आजाद कर दे और वो उसे कसम देता है कि कभी यदी उसकी जरूरत पड़े तब वो जरूर से शेर की मदद के लिए आएगा. चूहे की इस सासिकता को देखकर शेर बहुत हसा और उसे जाने दिया. कुछ महिनों के बाद एक दिन कुछ शिकारी जंगल में शिकार करने आए और उन्होंने अपने जाल में शेर को फसा लिया. वही उसे उन्होंने एक पेर से बांध भी दिया. ऐसे में परेशान शेर खुद को छुडाने का बहुत प्रयत्म किया लेकिन कुछ करना सका. ऐसे में वो जोर से दहाडने लगा. उसकी दहाड बहुत दूर तक सुनाई देने लगी. वही पास के रास्ते से चुहा गुजर रहा था और जब उसने शेर की दहार सुनी तब उसे आभास हुआ की शेर तकलीफ में है जैसे ही चुहा शेर के पास पहुचा हो तुरंट अपनी पैनी दान्तों से जाल को कुतरने लगा और जिससे शेर कुछ देर में आजाद भी हो गया और उसने चुहे को धन्यवाद दी बाद में दोनों साथ मिलकर जंगल की और चले गए कहानी की सीख इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि उदार मन से किया गया कार्य हमेशा फल देता है ये कहानी आपको कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो तो इस कहानी को लाइक करो और अपने दोस्तों के साथ शेर करो आप अगली कौन सी कहानी देखना चाहते हैं कमेंट में हमें जरूर बताए और ऐसी कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि ऐसी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए